Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 27 मई और आज की इस वीडियो में हम 27 मई से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के Current Affairs का ऑडियो भी मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी जिसका नाम है नासा, इसने किस साल में चंद्रमा पर अपना पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है? तो नासा के द्वारा चंद्रमा पर इसका पहला मोबाइल रोबोट जो कि भेजा जाएगा 2023 तक। यदि आप लोगों को याद होगा तो मैंने आप लोगों को बताया था कि नासा का ही एक चंद्र मिशन है जिसका नाम है मिशन आर्टेमिस, जो कि कब भेजा जाएगा? 2024 में। और ये नासा का ऐसा मिशन है जिसके तहत पहली बार किसी महिला अंतरिक्ष यात्री को इस मिशन में भेजा जाएगा और दूसरी बार किसी पुरुष को इसमें भेजा जाना है। पुरुष ये तो जाएगा दूसरी बार, लेकिन ये जो पुरुष होगा ये अश्वेत होगा, इसकी भी घोषणा की जा चुकी है। अश्वेत होगा कहने का मतलब है कि ये अंग्रेज नहीं होगा। तो मिशन तो लॉन्च होना है 2024 में, तो इसके पहले ही ये जानने के लिए कि चंद्रमा पर कौन-कौन से रिसोर्सेज यानी कि संसाधन उपलब्ध हैं, क्या वहाँ पानी है या नहीं, इन सभी की खोज, इन सभी की खोज करने के लिए नासा के द्वारा 2024 के एक साल पहले ही, मतलब कि आर्टेमिस मिशन के एक साल पहले ही ये मोबाइल रोबोट भेजा जाएगा। तो इसी खोज के लिए कि क्या चंद्रमा पर वे सारे संसाधन मौजूद हैं जिनकी वे तलाश कर रहे हैं, इस पर्पज से इसे लॉन्च किया जाना है 2023 में। नासा की स्थापना हुई थी 1958 में, हेडक्वार्टर स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। अब हम नासा से ही रिलेटेड कुछ फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं जो कि करंट से भी रिलेटेड है। तो सबसे पहले यदि हम बात करें वर्ष 2022 की, ये नासा के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, तो देखिए कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को एक और मिशन के बारे में बताया था। मिशन का नाम है ओसिरिस रेक्स मिशन। अब ये क्या है, तो आप लोगों ने एक एस्टेरॉयड यानी कि क्षुद्र ग्रह का नाम सुना होगा, इसका नाम है बेन्नू। इसी बेन्नू क्षुद्र ग्रह में रिसर्च के लिए नासा के द्वारा ओसिरिस रेक्स मिशन भेजा गया था, जो कि 2022 में पृथ्वी पर पहुंच जाएगा। 2024 में मैंने बता ही दिया है, 2024 में नासा का आर्टेमिस मिशन जो कि इसका चंद्र मिशन है, ये लॉन्च किया जाएगा। 2023 की बात हमने कर ही ली है। इसके अलावा नासा का एक और मिशन है जो कि चर्चे में रहा है, नासा का मंगल मिशन, जिसे आप मिशन परसीवरेंस के नाम से भी जानते हैं, और इसके रोवर का क्या नाम है? इंजीन्यूटी। जबकि चाइना के द्वारा इसी मंगल ग्रह के लिए जो रोवर भेजा गया है इसका नाम क्या है? जुरोंग। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने कृषि में सहयोग के लिए 3 साल के कार्यक्रम संबंधी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता हाल ही में भारत और इजरायल के बीच किया गया है। इजरायल जो कि हमेशा से ही भारत का मित्र राष्ट्र रहा है, इन दोनों ही देशों के संबंध हमेशा से ही अच्छे रहे हैं और दोनों देशों के बीच काफ़ी सारे रक्षा समझौते पर भी हस्ताक्षर किए जा चुके हैं। लेकिन अब जो ये समझौता हुआ है इजरायल और भारत के बीच, ये कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए किया गया है। कहने का मतलब है कि दोनों देशों के बीच जो कृषि परियोजना है इसे और उन्नत कैसे बनाया जा सकता है, कृषि की उत्पादकता को कैसे बढ़ाया जा सकता है ताकि इसका जो लाभ है ये किसानों को मिले। तो ये जो द्विपक्षीय संबंध है दोनों देशों के बीच, इसमें कृषि और जल क्षेत्रों की प्रमुखता को मान्यता दे दी गई है। समझौता किया गया है इसराइल के साथ। तो आप एशिया मैप में देख सकते हैं इसराइल की लोकेशन जो कि सबसे ज़्यादा चर्चे में रहा है यरूशलेम, ये यही स्थित है। आप सभी जानते हैं यरूशलेम वाली घटना जो अल अक्सा मस्जिद है, और अल अक्सा मस्जिद के बारे में ए टू जेड फैक्ट मैंने आप लोगों को बता रखे हैं, यहाँ जो भी मैटर हुआ था। तो आज हम इसकी केवल जियोग्राफिकल लोकेशन डिस्कस करेंगे। आप ये जो देख रहे हैं गोलन हाइट्स, जिसे लेकर के इसराइल और सीरिया के बीच विवाद है, गोलन हाइट्स से ही निकलती है जॉर्डन रिवर, जो कि अंत में आकर के डेड सी में आकर के मिल जाती है। इसराइल ये अपनी राजधानी मानता है यरूशलेम को, और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? ये है बेंजामिन नेतन्याहू और प्रेसिडेंट है रुवन रुवलिन। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो इसराइल है ये विश्व का ऐसा पहला देश बना है जिसने स्वयं को मास्क फ्री कंट्री डिक्लेयर किया है। हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 21 मई 2021 को कितने करोड़ रुपए के अधिशेष, यानी कि आप कह सकते हैं अतिरिक्त लाभ, ये केंद्र सरकार को हस्तांतरित करने का फैसला किया है। तो आरबीआई के द्वारा केंद्र सरकार को दिया जाएगा निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपए। मतलब आप लगभग कह सकते हैं कि एक लाख करोड़ रुपए जो कि आरबीआई देने जा रहा है केंद्र सरकार को। तो क्या आरबीआई इसे अपनी जेब से देगा? तो देखिए, जेब से नहीं देगा, इसे आप कह सकते हैं सरप्लस फंड। सरप्लस फंड ये क्या होता है? तो कहने का मतलब है कि आरबीआई को वित्तीय वर्ष में जितना भी लाभ हुआ है, मतलब कि एक साल के दौरान जितना भी लाभ हुआ है, इसका केवल यह पाँच से छः परसेंट रखता है, बाकी यह केंद्र सरकार को दे देता है। देखिए, एक समिति का नाम आप याद रख सकते हैं जिसका नाम है विमल जालान समिति। विमल जालान जो कि आरबीआई के गवर्नर भी रहे थे, इन्हीं की अध्यक्षता में, यानी कि इन्हीं के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई थी जिसे आप विमल जालान समिति के नाम से जानते हैं। तो इस समिति के द्वारा एक सिफारिश दी गई थी। सिफारिश थी क्या? तो ये जो आरबीआई है, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये एक साल में जितना भी कमाएगी, मतलब कि इसे अपने कुल लाभ का 5.5% से लेकर के 6.5%, मतलब कि साढ़े पाँच से लेकर के साढ़े छः परसेंट केवल इतना ये अपने पास रखेगी और बाकी जो लाभ का हिस्सा है ये दे देगी सरकार को, ताकि सरकार इस पैसे का इस्तेमाल कर सके। ऐसी सिफारिश दी किसने थी? आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर रहे थे विमल जालान, इनकी समिति के द्वारा ये सिफारिश दी गई थी। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप कहीं बाहर रहते हैं किसी दूसरे शहर या दूसरे राज्य में, तो आप जो एक महीने में कमाते हैं तो आपकी जो मंथली इनकम होती है इसमें से आप कुछ अपने खर्च के लिए बचाते हैं और बाकी का जो हिस्सा है ये आप अपने घर भेज देते हैं ताकि आपका मतलब आपकी जो फैमिली है उस पैसे का इस्तेमाल कर सके और उनकी ज़रूरतें पूरी हो सके। सेम उसी तरह से जो आरबीआई है ये एक साल में इसे जो लाभ हुआ इसका ये केवल साढ़े पाँच परसेंट, अधिकतम साढ़े छः परसेंट अपने पास रखता है और बाकी ये दे देता है केंद्र सरकार को।
तो यहाँ मैं आप लोगों को वही बताना चाह रही हूँ कि ये जो वित्तीय वर्ष रहा है 2020-21 का, इस दौरान आरबीआई ने जितना लाभ कमाया है, इसके बाद इसने सरकार को लगभग एक लाख करोड़ रुपए ये दे दिए हैं। तो अब हम जान लेते हैं आरबीआई के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 1935 में, राष्ट्रीयकरण किया गया था 1949 में। इसके पहले गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ, भारतीय मूल के पहले गवर्नर थे सी डी देशमुख। और आरबीआई के अंतर्गत ही काम करती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो कि उर्जित पटेल की अध्यक्षता में लाई गई थी 2014 में। इसके अध्यक्ष भी होते हैं आरबीआई के गवर्नर, जो कि हैं शक्तिकांत दास। इसके अलावा छह अन्य सदस्य होते हैं, तीन होते हैं आरबीआई के और तीन होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। इनके नाम तो डिस्कस नहीं करने हैं। यहाँ से मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि इसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा जो रेपो रेट होती है, रिवर्स रेपो रेट, और जो मुद्रा स्फीति है कि भारत में महंगाई कितनी होनी चाहिए, ये सभी इसी कमेटी के द्वारा निर्धारित किया जाता है। हाल ही में सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल जो कि 1985 बैच के महाराष्ट्र कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं और ये सीआईएसएफ के प्रमुख हैं और इसके पहले ये मुंबई पुलिस कमिश्नर और महाराष्ट्र के डीजीपी के पद पर कार्य कर चुके हैं। यदि हम बात करें सीबीआई की, सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1963 में, हेडक्वार्टर इसका स्थित है नई दिल्ली में। यदि हम बात करें सुशील चंद्रा की, जो कि हाल ही में हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त बनाए गए हैं, ये हमारे चौबीसवें क्रम के मुख्य निर्वाचन आयुक्त। वाई के सिन्हा, ये हाल ही में हमारे नए सूचना आयुक्त बनाए गए हैं। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में कोरोना मरीजों के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की है? तो हाल ही में जो हरियाणा गवर्नमेंट है, इसके द्वारा राज्य के कोरोना पेशेंट के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई है और इस मिशन के तहत यहाँ जो हल्के और मध्यम लक्षण वाले कोरोना पेशेंट हैं, इनका देखभाल किया जाएगा और इसी के लिए ये योजना है जिसका नाम है संजीवनी परियोजना। हरियाणा की यदि हम बात करें तो मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल है Satyadev Narayan Arya. Important national park है कलेसर और सुल्तानपुर और एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में हरियाणा टॉप पर है। ये फैक्ट आप लोगों को याद हो ही चुका होगा। गुड़गांव में बढ़ते प्रदूषण के लिए प्रोजेक्ट एयर केयर की शुरुआत हरियाणा में की गई और हरियाणा के मुख्यमंत्री ने यहाँ एयर टैक्सी सर्विस की शुरुआत की है। कहाँ से की थी? हिसार से। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने एक एसएमएस आधारित रेमडेसिविर आवंटन और सूचना प्रणाली स्थापित की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। और क्यों की गई है तो आप सभी जानते हैं, अभी जो मुद्दा निकल करके सामने आ रहा था रेमडेसिविर और जो ऑक्सीजन सिलेंडर होती है, इनकी भारी मात्रा में कालाबाजारी की जा रही थी।
और उन ज़रूरतमंदों तक ये नहीं पहुँच पाता था जिन्हें एक्चुअल में इसकी ज़रूरत होती थी। तो ऐसे में क्या किया गया है कि रेमडेसिविर की कालाबाजारी और इसके दुरुपयोग को रोकने के लिए इस प्रणाली की शुरुआत की गई है। तो इस प्रणाली के अंतर्गत होगा क्या कि जो मरीज़ है इसे एक एसएमएस यानी कि एक मैसेज मिलेगा कि S R F I D पर किसी अस्पताल को यह दवा दे दी गई है। तो मरीज़ के पास तो मैसेज चला गया कि इस अस्पताल में ये दवा मिलनी है, लेकिन अस्पताल वाले यदि वह दवा मरीज़ को नहीं देते तो इसकी रिपोर्ट जो मरीज़ है ये सरकार को कर सकेगा। यही फैसिलिटी शुरू की गई है कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा। यदि हम बात करें कर्नाटक की तो इसकी राजधानी है बैंगलोर, जो कि वृषभावती नदी के किनारे बसा हुआ है। इसी बैंगलोर में हेडक्वार्टर स्थित है भारत की स्पेस एजेंसी इसरो और प्रसिद्ध आईटी कंपनी जिसका नाम है इन्फोसिस। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा, राज्यपाल हैं वजुभाई बाला। प्रमुख नृत्य हैं यक्षगान, नेशनल पार्क है अंसी कुद्रेमुख, बन्नरघट्टा और नागरहोल। भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी बैंगलोर। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि आयुष्मान भारत योजना के क्रियान्वयन में जो राज्य टॉप पर है ये कर्नाटक ही है। इसके अलावा जो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रिलीज किया गया था इसमें भी कर्नाटक टॉप पर है। अगला है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी की वजह से प्रत्येक ट्रांसजेंडर को कितने रुपए की वित्तीय सहायता देने का फैसला किया है? तो देखिए, सरकार के द्वारा अलग-अलग ग्रुप के लिए अलग-अलग फैसले लिए जा रहे हैं, जैसे कि बच्चों के लिए क्या हित के कार्य किए जा सकते हैं, महिलाओं के लिए, गरीबों के लिए, जैसे कि अन्न की ही योजना चलाई गई थी, तो सेम उसी तरह से ट्रांसजेंडर भी पीछे ना रह जाएं, तो इनके लिए भी इन्हें वित्तीय सहायता देने के लिए पंद्रह सौ रुपये की घोषणा की गई है। अब देखिए, यहाँ पंद्रह सौ प्रति परिवार नहीं है, यहाँ है प्रत्येक ट्रांसजेंडर को पंद्रह सौ रुपये देगी केंद्र सरकार, ताकि इस पैसे का इस्तेमाल ट्रांसजेंडर समुदाय अपनी दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने में कर सके। यहाँ बात की जा रही है ट्रांसजेंडर की, तो इनके हित के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा कुछ अहम फैसले लिए गए हैं और ये जो सारे फैक्ट हैं मैंने एक ही पेज में आप लोगों के लिए सेट कर दिए हैं। जैसे कि भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी ये उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में स्थापित की जानी है। इन्हीं की सहायता के लिए, इनकी शिकायतों के निपटान के लिए भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क ये तेलंगाना में खुला है। लोक सेवा आयोग की परीक्षा में ट्रांसजेंडरों को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य ये असम बना है। और प्रेजेंट टाइम में जो हमारे केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं, नाम है थावर चंद गहलोत, इन्होंने ट्रांसजेंडर लोगों के लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया है। और गुजरात के वडोदरा में एक गरिमा गृह, a shelter home for transgender persons, इसका भी उद्घाटन किया गया है। हाल ही में भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जीता है साजी एन एम ने। साजी एन एम, जिन्हें केरल का ट्यूबर मैन भी कहा जाता है, ये पालतू प्रजातियों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध हैं, जिसके लिए इन्हें 2021 के मतलब कि इस साल के भारत जैव विविधता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पुरस्कार के रूप में इन्हें दो लाख रुपए नगद और प्रशस्ति पत्र दिया गया है। और जैव विविधता दिवस ये मनाया कब जाता है? 22 मई को।
यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो जो के के शैलजा है, ये है केरल की हेल्थ मिनिस्टर, जिन्हें कुछ समय पहले ही यूनाइटेड नेशन के द्वारा एक अवार्ड से सम्मानित किया गया था कोरोना काल में इनके बेहतर लीडरशिप के लिए। यदि हम बात करें विद्युत मोहन की तो इन्हें कुछ समय पहले ही यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा young champion of the earth चुना गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व थायराइड दिवस ये कब मनाया गया है? तो ये हाल ही में 22 मई को, सॉरी 25 मई को मनाया गया है। तो थायराइड जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है और इसके बारे में आप सभी जानते ही हैं, इससे अचानक से वजन बढ़ जाता है और सबसे ज़्यादा इसकी जो शिकार होती हैं ये होती हैं महिलाएं। तो इसी के बारे में अवेयरनेस और इसकी रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है 25 मई को। और इस बार की थीम थी mother baby iodine, the importance of iodine on the woman and her baby, क्योंकि ये जो थायराइड रोग है ये आयोडीन की कमी के कारण ही होता है। अदर ऑप्शन की बात करें तो 20 मई को मनाया गया है विश्व मधुमक्खी दिवस यानी कि वर्ल्ड बी डे, और 22 मई को मनाया गया है वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे। इसके अलावा 24 मई को राष्ट्रमंडल दिवस यानी कि कॉमनवेल्थ डे मनाया गया है। और ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये है क्वेश्चन नंबर 9। अगला है, ये क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है। भारतीय Railway द्वारा किस छः हज़ारवें स्टेशन पर वाईफाई की सुविधा शुरू की गई है? तो इंडियन Railway के द्वारा हाल ही में झारखंड के हजारीबाग में इस सुविधा की शुरुआत की गई है और ऐसी सुविधा प्राप्त करने वाला ये भारत का छः हज़ारवां स्टेशन बन गया है, क्योंकि इसकी जो शुरुआत हुई थी, मतलब कि स्टेशनों में वाईफाई की फैसिलिटी दिए जाने की जो शुरुआत थी ये 2016 में की गई थी और पहला रेलवे स्टेशन था मुंबई का जहां ये फैसिलिटी मिली थी। इसके बाद जो पश्चिम बंगाल का मैदानपुर था ये था पाँच हज़ारवां स्टेशन और अब हजारीबाग ये बन गया है छः हज़ारवां रेलवे स्टेशन जहां वाईफाई की सुविधा प्रोवाइड कराई गई है इंडियन Railway के द्वारा। और प्रेजेंट टाइम में हमारे रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी। भारत की जो पहली किसान रेल है ये चलाई गई थी महाराष्ट्र के देवलाली से लेकर के बिहार के दानापुर तक, जबकि भारत की जो पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस है इसकी शुरुआत विशाखापट्टनम से मुंबई के बीच की गई। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था नरेंद्र बत्रा। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किस राज्य के जीआई टैग प्राप्त प्रोडक्ट को ब्रिटेन को निर्यात किया गया है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.